Hello friend, welcome back. स्वागत है आप सबका teaching with Vivek YouTube channel पर। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं ctet 2024 math practice set. तो आज का प्रश्न है कि एक त्रिभुज के कोणों का अनुपात 5 6 7 है, तो सबसे छोटे कोण की माप क्या होगी। सबसे पहले आपको ध्यान रखना होगा कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, तो आपको होगे 180 अंश। त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल कितना होता है, तो आपको होगे 180 अंश। यहाँ पर त्रिभुज के जो कोण है वो अनुपात में दे रखे हैं, यानी एक 5 होगा तो दूसरा 6 होगा तो तीसरा 7 होगा, है ना। तो इन सबको हम जोड़ लेंगे, तो जोड़ोगे तो 6 और 5 11 और 7 कितना हो जाएगा 18। कितना हो जाएगा 18, 18, यानी इन सबको जोड़ोगे तो 18, और 18 किसके बराबर हो जाएगा, तो आपको होगी 180, क्योंकि तीनों को जोड़ेंगे कितना हो जाता है 180। तो 18 से काटेंगे 18 एक कम 18 और 18 दहाम 180, यानी एक बराबर किसके हो जाएगा 10 के बराबर हो जाएगा। एक बराबर क्या हो जाएगा 10 के बराबर आ जाएगा। पूछा गया तो सबसे छोटे कोण का मान, तो सबसे छोटा क्या है 5 है, तो एक बराबर 10 है तो 5 बराबर कितना हो जाएगा 50। जब एक बराबर 10 है तो 5 बराबर 50, अगला क्या हो जाएगा 60, अगला क्या हो जाएगा 70, यानी तीनों कोण आ जाएंगे 50, 60 और 70 की। तो यहाँ पर कौन सा आ गया 50, यानी बी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा एकदम करेक्ट होगा। बढ़ चलेंगे आगे अगले प्रश्न की ओर कि निम्न में कौन सा एक आंकड़े के 7 प्रेक्षणों को मिलान चिन्हों के उपयोग से सही रूप में निरूपण करता है। यहाँ पर टैली चिन्ह को निरूपण किया गया है। देखो इसको हम लोग कैसे बनाते हैं, यदि कोई संख्या हो जाएगी 4, 4 है तो हम क्या करेंगे 1 2 3 4 को लेना हो 3, 3 को निरूपण दिखाना तो 1 2 3, ठीक है। यदि हमको 5 दिखाना है, 5 का निरूपण दिखाना है तो 1 2 3 4 और ये 5, पांचवी लाइन क्या करते हैं क्रॉस कर देंगे। यदि हमको 6 दिखाना होगा तो 1 2 3 4 और ये 5 और ये 6, ठीक है। हमको दिखाना है 10, कैसे दिखाओगे 1 2 3 4, ये 5 हो जाएगा, 6 7 8 9 और ये 10 हो जाएगा। कैसे बनाते हैं, तो यहाँ पर बनाना है कितना आपको 7 दिखाना है, तो 7 कैसे बनाओगे, देखो 7 कैसे बनाना होगा 1 2 3 4 और ये 5 हो जाएगा, ये 6 और ये 7। इस आकृति में कौन सा है, तो ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा सी करेक्ट हो जाएगा। कौन सा सी हमारा ऑप्शन जो दिख रहा है वो एकदम करेक्ट होगा। आपको बनाना सीख गए कि निरूपण चिन्ह कैसे बनाते हैं। चलो आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। है कि 4 की पावर इकसठ प्लस 4 की पावर बासठ प्लस 4 की पावर तिरसठ, 4 की पावर चौंसठ और 4 की पावर पैंसठ किस संख्या से भाज्य होगा। भाज्य मतलब किस संख्या से ये कट जाएगा। देखो ऐसा प्रश्न करना होगा तो हम क्या करें, यहाँ पर 4 की पावर इकसठ ये क्या कर लें कॉमा निकाल लें, तो यहाँ पर क्या बचेगा 4 की पावर 0, यहाँ पर इकसठ चला जाएगा तो क्या बचेगा 0, फिर 4 की पावर 1, 4 की पावर 2, 4 की पावर 3 और 4 की पावर 4, यही बचेगा। देखो यहाँ से इकसठ जाएगा तो कितना बचेगा 4, यहाँ से इकसठ जाएगा तो 3, यहाँ से 4 की पावर इकसठ जाएगा तो 2 बचेगा, यहाँ पर 4 की पावर इकसठ जाएगा तो 1 बचेगा, यहाँ पर 4 की पावर इकसठ जाएगा तो 0 बच जाएगा। क्लियर है। अब 4 की पावर इकसठ चार की घात जीरो होगा उसका मान एक आएगा, चार की घात एक मतलब चार, चार की घात दो मतलब चार चौको सोलह, चार की घात तीन होगा तो कितना हो जाएगा, चार चौको सोलह चौको चौंसठ, और चार की घात चार होगा तो कितना हो जाएगा, दो सौ छप्पन। कितना हो जाएगा, तो आप कहोगे दो सौ छप्पन। अब इन सब का क्या करें, योग कर लें। चार की पावर इकसठ योग करेंगे तो छः चार दस और छः सोलह, सोलह चार बीस और एक इक्कीस, इक्कीस का एक हासिल मिला दो, तो पाँच और दो सात, सात और छः तेरह, तेरह एक चौदह, चौदह के चार हासिल मिला एक, ये दो, दो एक तीन, कितना आ जाएगा तीन सौ इकतालीस। ये किससे कह रहा है किस संख्या से भाज्य होगा, तो क्या चार, चार से इवन नंबर चार से कटेगा, तो नहीं कटेगा। ग्यारह से देखते हैं, ग्यारह से काटोगे ग्यारह तीन तैंतीस, एक आ जाएगा। तो देखो ग्यारह से काटोगे तो ग्यारह तिहाई तैंतीस, एक बजाय ग्यारह एकम, यानी ग्यारह से विभाज्य हो गया। किससे विभाज्य हो गया है, ग्यारह से विभाज्य हो गया, यानी ऑप्शन हमारा बीच होगा वो एकदम करेक्ट हो जाएगा। तो कैसा लगा आज का सेशन कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you, धन्यवाद।